इस्राइल और हमास के बीच लगातार चट्थे दिन से युद्ध जारी है गुरुवार को चट्थे दिन भी लगातार इस्राइल गाजा पट्टी पर हमला कर रहा है साथ ही इसराइल हमास को खट करने के लिए लगातार अपने लड़ाकू विवान से बंबर सा रहा है वहीं दूसरी तरफ हमास भी इसराइल पर लगातार हमला कर रहा है आपको बताते की हमले में अब तक 1200 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है वहीं 1500 से जादा इसराइल जवान सहीद हो चुके है वहीं दोनों तरफ जारी युद के बीच अब भारत अपने नागरिकों को सुरक्षित वापस लाने की तयारी कर रहा है इस रेस्क्यू अभ्यान का नाम ओपरेशन अजय रखा गया है इस अभ्यान की जानकारी विदेश मंत्री S. जैसंकर ने ट्वीट करके दी है जिसमें लिखा है कि इसराइल से जिन नागरिकों को वापस आना हो उनकी सुविधा के लिए भारत सरकार ओपरेशन अजय लाँच कर रही है इस ओपरेशन में विशेश चार्टर विवान के साथ कई और तरह की विवस्था दी जाएगी साथ ही उन्होंने लिखा कि विदेशों में हम अपने नागरिकों की सुरक्षा और भराई के लिए पूरी तरसे प्रतिबद है आपको बता दे कि इसराइल में करीब 18,000 भारत के नागरिक रहते हैं इसराइल में कई ऐसे भारतिय नागरिक भी है जो नर्सिंग का काम करते हैं इसके साथ ही कई IT और हीरे के कारुबार में काम करने वाले लोग भी शामिल है इससे पहले भी भारत सरकार ने यूक्रेन और रूस के यूध में अपने भारतिय नागरिकों को निकालने के लिए ओपरेशन गंगा चलाया था ओपरेशन गंगा को 21 सदी का सबसे बड़ा ओपरेशन कहा जाता है उस समय भारत सरकार ने वहां फसे 22,000 से जादा चात्रों को वतनवापसी करवाई थी